Hello friends, welcome to our channel. हम बात करने वाले हैं Rvnl के बारे में, rail vikas nigam limited. Currently हम डेली चार्ट पर हैं। ये स्टॉक मैंने आपको टॉप से सेलिंग के लिए दिया हुआ है और अगर आप देखोगे जो ब्रेकडाउन आया था करीब 580 के समथिंग, क्लियरली बोला था कि एक अच्छा सेलिंग आने वाला है और ऑलमोस्ट हम बॉटम तक जा सकते हैं जो कि करीब 420 का लेवल हो सकता है। 420 अगर हम ब्रेकडाउन करेंगे then इसके बाद डायरेक्टली आपको ओपन होता है 320 के आसपास का रेंज। इसके बीच में आपको एक सपोर्ट मिलेगा जो कि करीब 370 या 360 के समथिंग हो सकता है। फिलहाल अभी हम ऑलमोस्ट बॉटम के आसपास हैं। लास्ट टाइम जो मेंबर्स ने किसी ने कमेंट किया था कि हमने मिस कर दिया बाइंग, आपने सेलिंग बोला था। देखो अभी भी सेम लेवल पर ही है, बाइंग करना है कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन एक चीज़ समझना, अगर आप इसके लिए कमेंट करते हो, ये जो मोमेंटम है इसके लिए कि हमने मोमेंटम मिस कर दिया, तो फिर आपको एक चीज़ समझना पड़ेगा कि ये बाइंग सिंगल यहाँ पर भी है, इस पॉइंट पर भी है, यहाँ पर भी रिपीट हुआ है, यहाँ पर भी रिपीट हुआ है। तो अगर आप इस सिंगल बाइंग पर जा रहे हो तो आपको इसका एक्यूरेसी समझ में आना चाहिए फिर कि इसका कोई एक्यूरेसी है नहीं वहाँ पे, ठीक है। 10 में से एक बार ही इस टाइप का बाइंग कंटिन्यू होता है, 9 बार इस तरीके से फेल होता है। तो क्या आप 9 बार फेल होना अफोर्ड कर सकते हो? क्या उतना स्टॉप लॉस देना आप अफोर्ड कर सकते हो? क्या उसके बाद आप प्रॉफिटेबल हो पाओगे? ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है। तो आप किसी को नेगेटिव कमेंट करते हैं या आप किसी को ऐसा बोलते हैं तो उससे पहले आपको खुद समझना पड़ेगा क्या आप इस तरीके के मोमेंटम पर अटैम्प्ट करोगे। सेम चीज़ है, क्या आपको आज कॉन्फिडेंस है जब ये अपने बॉटम पर चल रहा है कि यहाँ से होल्ड करेगा या रिवर्स करेगा? ये अगेन एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है, तो ये चीज़ समझना पड़ेगा। सेम अगर हम अपने एनालिसिस पर वापस आ जाते हैं, लॉन्ग टर्म की अगर हम बात करें, लॉन्ग टर्म के लिए 420 का लेवल अच्छा है, लेकिन यहाँ से अगर हमें 360 या 320 मिलता है तो वो बहुत अच्छा है। तो मैं अगर अपनी पर्सनली अपनी बात करता हूँ तो मैं करंट लेवल से क्वांटिटी तो ऐड कर सकता हूँ, लेकिन मैं हैवी क्वांटिटी बाइंग नहीं करूँगा यहाँ पे। भले यहाँ से रिवर्स हो जाए, मुझे एक साल के बाद मिले, डेढ़ साल के बाद मिले या दो साल के बाद मिले, लेकिन जब तक मुझे 50% के आसपास के डिस्काउंट पर नहीं मिलता है तब तक मैं फुल क्वांटिटी के साथ एंट्री नहीं लूँगा। बहुत सिंपल सी बात है। दूसरे बहुत सारे स्टॉक्स हैं जो आज करीब 55% डाउन है, बहुत अच्छे फंडामेंटल्स के साथ। कुछ स्टॉक जो है वो 60% भी डाउन है, तो कहीं ना कहीं हम उन स्टॉक्स में फोकस कर सकते हैं, ऐसा मेरा व्यू है। लेवल्स की बात कर लें, 420 अभी हम बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट पर हैं, जो मैंने स्टार्टिंग में भी आपको कहा था कि यहाँ पर आकर बाइंग एक्टिविटी दिखने वाला है। पहले बार आया बाइंग हुआ, दू-, दूसरी बार आया फिर बाइंग हुआ, थर्ड टाइम में आप देखोगे तो ऑलमोस्ट फ्लैट हो चुका है। दोनों बार जब बाइंग आया था तो शार्प बाइंग है, एक ही बार में बाइंग आ गया था। अभी हम कंटिन्यू वेट कर रहे हैं, तो इस बार हो सकता है ब्रेकडाउन हो जाए। अगर आप गलती से भी ब्रेकडाउन करके निकलते हो तो 380 से लेकर 360 पहला रेंज होगा आपका सपोर्ट का, और दूसरा जो लेवल है 320 के आसपास निकल कर आता है, जो हमारा मेन सपोर्ट यहाँ पर बन सकता है। शॉर्ट टर्म बाइंग कब करना चाहिए? शॉर्ट टर्म बाइंग के लिए बहुत सिंपल है, मैंने ये चीज़ आपको पहले भी अपडेट किया है। शॉर्ट टर्म बाइंग आप जब बॉटम और टॉप की बात करते हो तो ना आप टॉप कैच कर पाओगे ना कभी बॉटम कैच कर पाओगे। हमेशा आपको कुछ ना कुछ पॉइंट छोड़ना पड़ेगा 10-15% के आसपास का, जब तक कि एक प्राइस कंफर्मेशन नहीं मिलता है। जब एक प्राइस कंफर्मेशन आएगा उसके बाद ही आप बाइंग कर सकते हो, क्योंकि डायरेक्टली बाइंग ले जाओगे तो मैंने ऑलरेडी आपको अभी एक्सप्लेन किया स्टार्टिंग में ही किस टाइप का मोमेंटम है, क्या इसमें आपको कंफर्मेशन है, तो वो बहुत बड़ी बात है, ठीक है, इस तरीके से। तो ये सिंगल बाइंग में कभी भी आप जजमेंट नहीं दे सकते हो कि ऊपर जाएगा या नहीं जाएगा, तो ये चीज़ हमेशा याद रखिए। और वो 90% टाइम फेल होता है, मैंने आपको पहले भी बहुत बार अपडेट किया हुआ है। तो यहाँ से बॉटम से आपको छोड़ना पड़ेगा, एक जैसे ही प्राइस बनाकर निकलता है फिर हम शॉर्ट टर्म बाइंग के लिए कंटिन्यू कर सकते हैं या स्विंग ट्रेडिंग के लिए वहाँ से कंटिन्यू कर सकते हैं। तो स्विंग ट्रेडिंग के लिए और शॉर्ट टर्म के लिए अभी करंट लेवल पर कोई कंफर्मेशन नहीं है। मिड टर्म और लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा लेवल है, हम करंट लेवल से क्वांटिटीज ऐड कर सकते हैं, जिसमें 380, 360 और 320 का लेवल हमारे लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। बाकी ऐसे किसी भी स्टॉक पर आपको एनालिसिस चाहिए तो स्टॉक का नाम कमेंट कर सकते हो। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much.